अब दावा किया जा रहा है कि कारेकार्णी में युवाओ को मौका दिया चाएगा चुनावों में लगे जटके के बाद मध्यप्रदेश कॉंग्रिस अपने आप को मजबूत करने में लगी है प्रदेश कॉंग्रिस अध्यक्ष जीतु पटवारी ने दिल्ली में वरिष्ट नेता के सी विनु कोपाल से मुलाकात मुलाकात के बाद वो आज भोपाल पहुँचे कयास लगाय जा रहे हैं कि जल्द ही मध्यप्रदेश कॉंग्रिस की कारेकार्णी जारी हो सकती है कारेकार्णी को लेकर पटवारी ने कहा कि जल्द ही पिसिसी की नई कारेकार्णी घोशित की जाएगी मद्य प्रदेश कॉंग्रिस नय विजन के साथ और युवाओं की उर्जावान टीम के साथ मैदान में उत्रेगी जानकारी के मुताबिक सितंबर के पहले सब्ता में जीतु पटवारी की टीम का एलान हो सकता है वही अंदर खाने से यह भी खबर निकल कर आई है कि इस बार प्रदेश कारेकार नी छोटी रहेगी बतादें कि जीतु पटवारी को फिसीज चीफ बने करीब 8 महीने हो चुके हैं पिछले 8 महीने से जीतु पटवारी बगय टीम के ही काप कर रहे हैं उधर प्रदेश कॉंग्रिस कारेयलाय में सेवा दल की प्रादेशिक बैठक हुई प्रदेश भर के आय सेवा दल के बदादिकारी इस बैठक में शामिल हुए आज हमारी सेवा दल की मिटिंग थी लक्ष था हर भूत पर दो सेवा दलके हमारे परिवार के लोगों के गठन की वेवस्था बने पिछले छे महीनों में कामकाज की समिक्षा की गई साफ कह दिया गया कि अब काम की आधार पर पद दिये जाएंगे जो काम नहीं करेगा उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा इस संबंध में बैठक के कुछ दिनों के भीतर ही एक रिपोर्ट तयार होगी जिसमें हर पदादिकारी के कामकाज को लेकर बताया जाएगा इसके आधार पर जल्द ही फेर बदल हो सकता है कॉंग्रिस लगातार अपने रिवाइवल पर काम कर रही है जब से प्रदेश में कॉंग्रिस की कमान पिसी से चीफ जीतू पटवारी ने समाली है तब से लगातार कॉंग्रिस खुद के कमबैक पर फोकस नजर आ रही है और यही वज़ा है कि कॉंग्रिस अब सेवा दल के कमबैक में जुट गई है विरर रपोर्ट पिस्तार नियूज